Geography की लेक्चर सीरीज के लेक्चर नंबर टेन में आज हम विंड्स को कंटिन्यू करेंगे। आज हम विंड्स में जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो रहेगा Tropical cyclones. यहाँ पे हम Tropical cyclones के बारे में पढ़ेंगे कि Tropical cyclones किस तरह से बनते हैं और कौन से एरियाज में बनते हैं और इनका लेवल ऑफ एक्सटेंड क्या रहता है। Then हम डिफरेंस पढ़ेंगे Tropical cyclones और एक्स्ट्रा Tropical cyclones के बीच में। Then हम प्रीवियस लेक्चर के एमसीक्यूज के आंसर्स देखेंगे एंड then फिर हम प्रीवियस ईयर के कुछ एमसीक्यूज को देखेंगे जिनको आपने कमेंट सेक्शन में जिनके आंसर आपने मेंशन करने हैं। अब हम देखते हैं Tropical cyclones बनने की कंडीशंस क्या होती हैं या Tropical cyclones बनते कैसे हैं। तो Tropical साइक्लोन बनने के लिए पहली जो कंडीशन चाहिए वो चाहिए large surface area. Surface area किसी भी सी सरफेस का जो होना चाहिए वो लार्ज होना चाहिए और टेम्परेचर जो होता है, टेम्परेचर जो होता है वो 27 डिग्री या 27 डिग्री से ज्यादा होना चाहिए। तो पहली कंडीशन क्या हो गई? पहली कंडीशन है कि लार्ज सरफेस एरिया होना चाहिए विद टेम्परेचर 27 डिग्री या 27 डिग्री से ज्यादा होना चाहिए, मतलब 28 डिग्री से लेके इससे ऊपर कितना भी टेम्परेचर हो सकता है। दूसरी कंडीशन क्या होती है Tropical साइक्लोन के लिए? दूसरी जो कंडीशन है वो ये है कि कोरियोलिस फोर्स की जो है प्रेजेंस होनी चाहिए। अब आपको पता है कोरियोलिस फोर्स की जो प्रेजेंस है वो किसकी वजह से होती है? वो होती है हमारी अर्थ की रोटेशन की वजह से, अर्थ की रोटेशन की वजह से होती है। क्लियर है? ये कोरियोलिस फोर्स क्यों चाहिए होता है हमें? ये कोरियोलिस फोर्स इसलिए चाहिए होता है ताकि साइक्लोनिक वॉर्टेक्स जो है वो क्रिएट हो सके। अब साइक्लोनिक वॉर्टेक्स का मतलब क्या है? साइक्लोनिक वॉर्टेक्स का मतलब है, फॉर एग्जाम्पल ये एक साइक्लोन है। अब वॉर्टेक्स क्या होगा? वॉर्टेक्स जो बनेगा वो इसकी मूवमेंट के ऊपर बनेगा। क्लियर है? वॉर्टेक्स जो बनेगा वो इसकी मूवमेंट पे बनेगा। तो कोरियोलिस फोर्स जो होती है वो साइक्लोन के वॉर्टेक्स फॉर्मेशन में हेल्प करती है, इसलिए साइक्लोन में कोरियोलिस फोर्स की प्रेजेंस होना जरूरी है। अब नेक्स्ट कंडीशन क्या है Tropical साइक्लोन बनने की? नेक्स्ट कंडीशन ये है जो हमारी वेरिएशन होती है विंड की, विंड की जो वेरिएशन होती है वर्टिकल डायरेक्शन में। वर्टिकल डायरेक्शन कौन सी होती है? वर्टिकल डायरेक्शन होती है हाइट की तरफ को, आसमान की तरफ को जो डायरेक्शन है वो वर्टिकल डायरेक्शन है। तो विंड की जो स्पीड की वेरिएशन है वर्टिकल डायरेक्शन में वो स्मॉल मतलब बहुत ही छोटी होनी चाहिए। क्लियर है? इस और नेक्स्ट पॉइंट क्या है? नेक्स्ट पॉइंट है एक pre existing weak low pressure area होना चाहिए, एक लो प्रेशर एरिया होना चाहिए ताकि साइक्लोनिक सर्कुलेशन जो है स्टार्ट हो सके। अब इसका मतलब क्या है? आपको पता है कोई भी विंड चलती है वो हाई प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ को चलेगी, लोअर प्रेशर की तरफ को चलेगी। अगर जहां पे लो प्रेशर है, जब साइक्लोन बनता है तो उसके लिए एक कंडीशन चाहिए होती है कि a pre existing weak low pressure area और लो लेवल साइक्लोनिक सर्कुलेशन।
इसके बोलने का मतलब है अगर वीक लो प्रेशर एरिया जो है वो एग्जिस्ट करेगा तो वीक साइक्लोनिक सर्कुलेशन जनरेट होंगी। अगर high pressure area, high pressure area जो है लो, जो स्ट्रॉन्ग लो प्रेशर एरिया है वो हमारा रहेगा तो हमारी जो सर्कुलेशंस होंगी, साइक्लोनिक सर्कुलेशंस होंगी, वो स्ट्रॉन्ग होंगी। क्लियर है? ये आपको यहाँ पे क्लियर हो जाना चाहिए। इसका फिनोमिना जो है वो मैं नेक्स्ट आपको एक्सप्लेन करूंगी। और अपर जो डाइवर्जेंस होती है वो अबव द सी लेवल होनी चाहिए। जो अपर डाइवर्जेंस होती है वो सी लेवल से ऊपर होनी चाहिए। ये फाइव कंडीशंस जो है ये आपने नोट करके रखनी है और अपने नोट्स में इनको ऐड कर लेना है कि Tropical cyclones बनने के लिए क्या-क्या कंडीशन चाहिए। एक बार हम देख लेते हैं दोबारा से क्या-क्या कंडीशन चाहिए। लार्ज सरफेस एरिया चाहिए, टेम्परेचर 27 डिग्री या 27 डिग्री से ज्यादा होना चाहिए, कोरियोलिस फोर्स की प्रेजेंस होनी चाहिए ताकि साइक्लोनिक वॉर्टेक्स का फॉर्मेशन हो सके, वर्टिकल डायरेक्शन में जो विंड स्पीड है उसकी वेरिएशन स्मॉल होनी चाहिए, एक pre existing low pressure area होना चाहिए। अगर ये लो प्रेशर एरिया हमारा वीक है तो हमारी वीक साइक्लोनिक सर्कुलेशन जनरेट होंगी, और अगर ये लो प्रेशर एरिया हमारा जो स्ट्रॉन्ग है तब हमारा जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन होंगी वो हमारी हाई लेवल की होंगी, और सी लेवल से ऊपर जो है वो अपर डाइवर्जेंस होनी चाहिए। तो ये फाइव कंडीशंस आपने याद रखनी है। अब आगे चलते हैं, अब Tropical cyclones का ओरिजिन देख लेते हैं, ये ओरिजिन होता कैसे है। पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि एक्स्ट्रा Tropical cyclones बनते हैं, तो उनका जो ओरिजिन था वो डायनामिक ओरिजिन था, उनका ओरिजिन जो था डायनामिक ओरिजिन था। प्रेशर की वजह से अगर कोई एरिया क्रिएट हुआ है तो उसको डायनामिक बोलेंगे। और Tropical cyclones जो होते हैं हमारे थर्मल ओरिजिन के होते हैं, मतलब टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से जो है हमारे Tropical cyclones जनरेट होते हैं। And they develop over the tropical seas, और ये ट्रॉपिकल सीज के ऊपर डेवलप होते हैं during late summers, late summers के टाइम पे। आपने देखा होगा इंडिया की कोस्ट को जब समर्स जाने वाली होती हैं तब कई बार साइक्लोन्स हिट करते हैं, और मोस्टली जो साइक्लोन्स हिट करते हैं वो करते हैं बे ऑफ बंगाल में। आपको देखा होगा ओडिशा या फिर बंगाल के केस में बहुत ज्यादा साइक्लोन्स वहां पे जाके हिट करते हैं। तो वो कौन से साइक्लोन्स होते हैं? वो साइक्लोन्स जो होते हैं वो Tropical cyclones ही होते हैं। इंडिया में जो साइक्लोन्स आते हैं वो Tropical cyclones हैं। At these locations, the strong local convectional currents acquire a wheeling motion because of Coriolis force. ये हम देख चुके हैं कि जो हमारा व्हीलिंग मोशन होता है या स्वर्लिंग मोशन होता है या वॉर्टेक्स फॉर्मेशन होता है वो किसकी वजह से होता है? वो होता है हमारा कोरियोलिस फोर्स की वजह से। किसकी वजह से होता है? कोरियोलिस फोर्स की वजह से होगा। क्लियर है? Then after developing these cyclones advance till they find a weak spot in the trade wind belt. इसका मतलब है वो साइक्लोनिक एक्टिविटी तब तक चलती रहती है जब तक उनको कोई वीक स्पॉट नहीं मिल जाता। मतलब जब वो तब तक चलते रहेंगे जब तक उनके एनर-, उनके अंदर एनर्जी है या उनको वीक स्पॉट नहीं मिलता, और जैसे ही उनको वीक स्पॉट मिलेगा ट्रेड विंड बेल्ट में, वैसे के वैसे वो डिसिपेट कर जाएंगे, वैसे के वैसे वो डिसिपेट कर जाते हैं। यही होता है।
अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि हमारे ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स या Tropical cyclones बनते कैसे हैं। तो हमने कंडीशंस देख ली थी कि एक लार्ज सी सरफेस एरिया चाहिए और 27 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा टेम्परेचर हमें चाहिए, टेम्परेचर उससे हायर होना चाहिए। वर्टिकल डायरेक्शन में जो विंड की स्पीड होती है वो स्मॉल होनी चाहिए, उसकी वेरिएशंस बहुत कम होनी चाहिए। यही हमने देखा था, प्रेजेंस ऑफ कोरियोलिस फोर्स होनी चाहिए, यही हमने देखा था, और एक लो प्रेशर एरिया होना चाहिए। ये सब हमने पॉइंट्स वहां पे पढ़े थे। अब देख लेते हैं होता क्या है। यहाँ पे देखो एक वाटर बॉडी या सी सरफेस दिया गया है, एक लार्ज वाटर बॉडी का सरफेस दिया गया है। अब होता क्या है कि समर्स का टाइम है, समर्स का टाइम है तो सनरेज जो होती हैं वो इस पे फॉल करती हैं। सनरेज जो है हमारे वाटर बॉडी पे फॉल करेंगी, फॉल कर रही हैं। अब जब फॉल, फॉल करती हैं तो हमने छोटी क्लासेस में पढ़ा है कि इवेपोरेशन होती है, वाटर बॉडीज जो है वो इवेपोरेट करेंगी, इवेपोरेट करेंगी। अब जब ये इवेपोरेट कर रही हैं तो यहाँ पे वाटर बॉडी का जो टेम्परेचर है वो ज्यादा है, टेम्परेचर ज्यादा है तो हमारे जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो ऊपर की तरफ को चले जाएंगे, ऊपर की तरफ को जाएंगे, क्लाउड फॉर्मेशन होती है और विंड्स बनती हैं। ये तो हो गया जो हमने छोटी क्लासेस में पढ़ा है कि आ, हमारे क्लाउड्स कैसे बनते हैं और बारिशें कैसे होती हैं। अब हम यहाँ पे Tropical cyclones का फॉर्म फिनोमिना देखते हैं। ऐसे ही हो रहा है कि सन की रेडिएशंस पड़ रही हैं और हमारी वाटर बॉडीज जो है वो इवेपोरेट कर रही हैं, वाटर मॉलिक्यूल्स जो है ऊपर की तरफ को जा रहे हैं। अब जब ये वाटर मॉलिक्यूल्स ऊपर की तरफ को जा रहे होते हैं तो होता क्या है, तो होता ये है टेम्परेचर ज्यादा है तो यहाँ पे प्रेशर जो है वो ड्रॉप कर गया है हमारा। जब ये प्रेशर ड्रॉप कर गया है तो हमारा क्या होता है कि हाई प्रेशर से जो भी विंड्स हैं, तो जो भी हाई प्रेशर से विंड्स हैं वो दोनों डायरेक्शन से, वो हमें पता है कितनी डायरेक्शन होती है, चार डायरेक्शन होती है, हर डायरेक्शन से जो है, हर डायरेक्शन से जो है इस स्पेस को ऑक्यूपाई करने की कोशिश करेगी, हर जगह से इस स्पेस को ऑक्यूपाई करने की कोशिश करेगी। तो जब हर जगह से वो स्पेस को ऑक्यूपाई करने की कोशिश कर रही है तो आपको पता है कोरियोलिस फोर्स की वजह से क्या होगा, कोरियोलिस फोर्स की वजह से ये एक चक्रवात की फॉर्म ले लेंगी, मतलब ये गोल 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 घूमना स्टार्ट कर देंगे। इन्होंने गोल गोल घूमना स्टार्ट कर दिया है। जब इन्होंने गोल गोल घूमना स्टार्ट कर दिया तो बीच में जो एरिया डेवलप हुआ है, यहाँ पे हीट ज्यादा थी तो यहाँ पे जो एरिया डेवलप हुआ था वो था low pressure area, low pressure area है। तो ये जो विंड्स हैं वो लो प्रेशर एरिया के अराउंड मूव करना स्टार्ट कर देती हैं और तब हमारी साइक्लोनिक एक्टिविटी जो है वो जनरेट होती है। यहाँ पे आपने एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बात ये याद रखनी है कि जो हमारे साइक्लोन्स हैं, जो हमारे साइक्लोन्स हैं उनका ओरिजिन जो है वो वाटर बॉडी पे ही होता है। They only originate over water bodies, water bodies पे only, only water bodies. Clear है? और हमारे एक्स्ट्रा Tropical cyclones क्या होते थे, वो वाटर और लैंड दोनों पे ओरिजिनेट होते थे। ओके, अब हम आगे देखते हैं।
अब फर्स्ट स्टेज हमने देख ली कि फर्स्ट स्टेज में क्या हुआ था, लैंड हमारा लार्ज सरफेस एरिया था, वहां से इवेपोरेशन हो रही थी, इवेपोरेशन हो रही थी तो क्या हुआ, डिप्रेशन क्रिएट हुआ और वहां पे लो प्रेशर एरिया जनरेट हुआ, लो प्रेशर एरिया जनरेट हुआ तो हर दिशा से, हर डायरेक्शन से जो हवाएं थी वो उस स्पेस को ऑक्यूपाई करने के लिए आने लगी, उस स्पेस को ऑक्यूपाई करने के लिए आने लगी। तो उसकी वजह से क्या हुआ, हमने देखा कि कंडीशन क्या होती है ट्रॉपिकल साइक्लोन के बनने की, कोरियोलिस फोर्स। तो अर्थ की रोटेशन की वजह से यहाँ पे कोरियोलिस फोर्स का जनरेशन होता है, तो अंदर की जो हवाएं हैं, जो कोल्ड हवाएं हैं, वो हॉट रीजन के अराउंड रिवॉल्व करना स्टार्ट कर देती है। हॉट रीजन के अराउंड उन्होंने रिवॉल्व करना स्टार्ट किया तो ये सारा का सारा जो है वो घूमने लगता है, ये सारी की सारी विंड जो होती है वो सर्कुलर मोशन में घूमना स्टार्ट करती है। तो इसकी वजह से जो होता है वो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स का जनरेशन होता है। अब हमने देख लिया कि ट्रॉपिकल साइक्लोन्स बनते किस तरह से है। अब यहाँ पे जो है डिफरेंट स्टेजेस बताई गई हैं। फर्स्ट स्टेज पे इवेपोरेशन हो रही थी, तो ये ऊपर से दिखाया गया है कोल्ड विंड्स आ रही हैं, ये कोल्ड विंड्स जो है हॉट विंड का जो एरिया है उसको ऑक्यूपाई करने की कोशिश करेंगी। जब वो ये कर रही होती हैं तो अर्थ की रोटेशन की वजह से वो ऐसे रिवॉल्व करना स्टार्ट कर देती हैं। रिवॉल्व करना स्टार्ट कर दिया उन्होंने, देखिए इस तरह से रिवॉल्व करना स्टार्ट कर दिया ऊपर तक। जब उन्होंने रिवॉल्व स्टार्ट किया तो पहले वो कम था, पर जैसे जैसे वो हाई प्रेशर, जो लो प्रेशर एरिया है सेंटर में, वो बढ़ता गया, मतलब वो स्ट्रांग होता गया, तो ये जो मोशन है ये और ज्यादा इंटेंस हो गया, ये और ज्यादा एब्रप्ट हो गया, और ज्यादा तेजी से ये हवाएं जो है वो रिवॉल्व करने लग गई इस वीक एरिया के अराउंड, इस लो प्रेशर एरिया के अराउंड ये बहुत तेजी से हवाएं जो है वो चलने लग गई। तो यहाँ पे जो है वो मेच्योर ट्रॉपिकल साइक्लोन का जो है ओरिजिन होता है। अब आपको समझ में आ गया। अब एक बार देख लेते हैं यहाँ लिखा क्या है। देखिए पहले लिखा है water evaporates from the ocean surface, water evaporate हुआ ओशन सरफेस से and comes into contact with the mass of cold air forming clouds. तो जैसे जैसे हमने पीछे भी पढ़ा था कि हॉट जो हमारे एयर मासेस हैं या हॉट वाटर बॉडीज हैं वो ऊपर की तरफ को जाते हैं, वाटर मॉलिक्यूल्स ऊपर की तरफ को जाते हैं तो क्लाउड्स बनते हैं और बारिशें होती हैं, ये तो हमने छोटी क्लासेस में पढ़ा है। तो यहाँ पे डिट्टो वही लिखा हुआ है। देन हम नेक्स्ट देखते हैं क्या लिखा है, the column of low pressure develops at the centre. ये भी हमने देख लिया कि हॉट एयर जो है वो ऊपर की तरफ को जाएगी तो नीचे जो है वो लो प्रेशर एरिया जनरेट हुआ हुआ है, तो winds form around the column, तो विंड्स उसके अराउंड फॉर्म होना स्टार्ट हो जाती है। वो किस लिए? क्योंकि कोल्ड जो एयर है वो चारों दिशाओं से इस डायरेक्शन में आ रही है, वो चारों दिशाओं से इस डायरेक्शन में आएंगी तो वो हॉट एरिया के अराउंड रिवॉल्व करना स्टार्ट कर देंगे, इसलिए एक कॉलम बन जाता है सेंटर में। देन देखते हैं as pressure in the centre column of the eye weakens, मतलब जैसे जैसे प्रेशर जो होता है centre of the centre of the cyclone weak होता जाता है, the speed of the wind around it increases. जो विंड की स्पीड है उसके अराउंड वो इंक्रीज करती है और धीरे धीरे जो एक ट्रॉपिकल साइक्लोन है ये डेसिपेट कर जाता है, मतलब खत्म हो जाता है।
अब आपको ये सारा स्टेजेस समझ में आ गई। हमने पीछे जो था वो फिनोमिना पढ़ लिया, अब यहाँ हम थोड़ा सा और ज्यादा इलेबोरेट फॉर्म में देखते हैं। हमने पीछे पढ़ा था कि सन की रेडिएशंस आती हैं, हमारा वाटर बॉडी जो है वो गर्म होती है और जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, ये वाटर वेपर्स हैं, वो इवेपोरेट करना स्टार्ट करते हैं। कोल्ड एयर जो होती है वो चारों दिशाओं से जो है हॉट एयर का एरिया ऑक्यूपाई करने के लिए आ जाती है, क्योंकि विंड हमारी हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ को ब्लो करती है। तो अब हम देख लेते हैं यहाँ पे दिखाया क्या गया है। यहाँ पे हमें ये पता है कि हमारा जो सेंटर ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है वो हमारा होता है लो प्रेशर एरिया, वो लो प्रेशर एरिया होता है। अगर ये लो प्रेशर एरिया हमारा वीक है तो हमारे वीक साइक्लोन्स बनेंगे, अगर ये लो प्रेशर एरिया हमारा स्ट्रॉन्ग है तो हमारे स्ट्रॉन्ग साइक्लोन्स बनते हैं। यही होता है। अब देखिए आप यहाँ पे दिखाया गया है कि ये हॉट एयर जो है वो ऊपर की तरफ को रेज कर रही है, ऊपर की तरफ को राइज कर रही है। तो हमने ये पीछे भी फिनोमिना पढ़ा था कि अगर हॉट एयर ऊपर की तरफ को राइज करती है, इसके पास वाटर मॉलिक्यूल्स है, तो ऊपर जाके ये क्लाउड्स बनाएगी और बारिश करेगी। ये हमने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा हुआ है अपनी। तो जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ को जा रहे हैं, ऊपर की तरफ को जा रहे हैं, लो प्रेशर एरिया जो है वो सबसे ज्यादा काम एरिया है। यहाँ पे कुछ वेदर एक्टिविटी नहीं होती है, कोई स्टॉर्म नहीं चलता है, यहाँ कुछ नहीं होता है, यहाँ कुछ नहीं होता है, बस आपको ठंडा ठंडा सा एहसास होगा, मतलब टेम्परेचर ड्रॉप होता है बस यहाँ पे। तो इस एरिया में होता क्या है, यहाँ पे कोई एयर नहीं है, कुछ नहीं है, तो जो कोल्ड एयर है, अब मैंने बताया चारों दिशाओं से वो आती है, तो उसको यहाँ पे भी एरिया मिला कि लो प्रेशर में तो मैं यहाँ से भी जा सकती हूँ, तो वो यहाँ इस एरिया में भी डिसेंड करना स्टार्ट कर देती है। कोल्ड एयर यहाँ पे डिसेंड करना स्टार्ट कर देती है और हॉट एयर जो है वो असेंड कर रही है। क्लियर है ये आपको? क्लियर है? अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से है वो ये है आई। ये आई और ये आई बॉल, जो आई है और ये आई वॉल है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं? जो आई है हमारी वो लो प्रेशर एरिया है, तो इसकी कैरेक्टरिस्टिक ये है, ये सबसे ज्यादा काम होता है, ये सबसे ज्यादा काम होता है। यहाँ पे कोई वेदर एक्टिविटी नहीं होती है, यहाँ कोई वेदर एक्टिविटी नहीं होती है, बस कोल्ड जो हवाएं हैं, कोल्ड एयर जो है वो ब्लो करती है। और हमारी जो आई वॉल है, जो आई वॉल है, जो आई के साथ लगती है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग स्टॉर्म्स चलते हैं, स्ट्रॉन्ग स्टॉर्म्स चलेंगे, स्ट्रॉन्ग स्टॉर्म्स चलेंगे और हाई प्रेसिपिटेशन होती है, यहाँ पे हाई प्रेसिपिटेशन होती है। ओके, क्लियर है? हम थोड़ा सा देख लेते हैं, यहाँ पे आपको बताया गया कि हमारा प्रेशर है वो किस तरह से ड्रॉप करता है और विंड की स्पीड क्या रहती है। अगर आप इसको देखेंगे तो विंड की स्पीड ऊपर की तरफ को बताया गया है इंक्रीज करिए, और प्रेशर भी बताया गया है ऊपर की तरफ को इंक्रीज कर रहा है। अब हम ये चीज तो देख चुके हैं कि जो सेंटर होता है साइक्लोन्स का वो लो प्रेशर एरिया होता है, तो आपको पता है कि प्रेशर सबसे ज्यादा कम होगा यहाँ पे, तो ये तो आपको पता है। और जैसे जैसे आप बाहर की तरफ को जाते जाओगे तो कोल्ड विंड ने स्पेस घेर रखा है, तो कोल्ड विंड का जो टेम्परेचर होता है वो कम होता है, तो प्रेशर ज्यादा होगा, तो प्रेशर बाहर की तरफ को इंक्रीज करता जाएगा दोनों एंड्स में, दोनों तरफ को।
ये क्लियर है? अब विंड की स्पीड, मैंने आपको बताया कि जो हमारा सेंटर होता है जिसको हम आई कहते हैं, ये काम एरिया है, यहाँ पे कोई एक्टिविटी नहीं होती है, तो यहाँ पे विंड की स्पीड भी जीरो होगी, यहाँ पे विंड की स्पीड भी जीरो होगी। और अगर आई बॉल पे हम देखें, आई वॉल पे हम देखें तो एकदम से विंड की स्पीड जो है वो इंक्रीज कर गई है। आप देखिए आई वॉल पे विंड की स्पीड रेज कर गई है, एकदम से हाई हो गई है, एकदम से ज्यादा हो गई है। और जैसे जैसे हम ट्रॉपिकल साइक्लोन से बाहर की तरफ को जाते जाएँगे तो ये विंड स्पीड जो है हमारी डिक्रीज करती जाएगी at both the sides, both the sides पे हमारी विंड की स्पीड जो है वो डिक्रीज करते जाएगी। ये समझ में आ गया? इस पे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जा सकता है, तो आपने इसको ध्यान से एक बार रोक के देख लेना है या रिवाइंड करके देख लेना है। नेक्स्ट हम देखते हैं categories of tropical cyclone. Tropical cyclone कौन कौन सी कैटेगरी के होते हैं? तो देखिए कैटेगरी वन में आते हैं मिनिमल डैमेज, जिनसे बहुत ही कम डैमेज होता है, जहाँ पे विंड की स्पीड 119 से 153 किलोमीटर पर आवर तक होती है। देन कैटेगरी टू आती है जिसमें मॉडरेट डैमेज होता है, विंड की स्पीड 154 से 177 किलोमीटर पर आवर पे है। देन कैटेगरी थ्री के आते हैं जिसमें एक्सटेंसिव डैमेज होता है और विंड की स्पीड यहाँ पे 178 से 208 किलोमीटर पर आवर होती है। देन कैटेगरी फोर आती है एक्सट्रीम डैमेज वाली। देन कैटेगरी फाइव होती है कैटास्ट्रॉफिक। यहाँ पे देखो सब कुछ उड़ा दिया इन्होंने, सब कुछ उड़ा दिया। यहाँ पे आपको डायग्राम भी साथ में दिखाई गई है कि कितना डैमेज होता है। अब अगर साइक्लोन की कैटेगरी देखें तो इसको फाइव कैटेगरीज में डिफ्रेंशिएट किया गया है। वो कैटेगरीज हमने देख ली, minimal damage, moderate damage, extensive damage, extreme damage and catastrophic. हमने विंड की स्पीड्स भी देख ली कि कितनी कितनी होती हैं, तो डैमेज की कैपेसिटी भी देख ली। इसमें फर्स्ट कैटेगरी में मिनिमल होता है, देन मॉडरेट होता है, then extensive, then extreme, then catastrophic, यही होता है। और यहाँ पे आपको बताया गया है कि टाइप ऑफ डिस्टर्बेंसेस किस तरह की होती है या विंड स्पीड क्या होती है। अगर लो प्रेशर है तो अगर लेस देन 31 है तो मिनिमल डैमेज होगा। अगर डिप्रेशन फॉर्म हो रहा है तो किस तरह का होगा। अगर डीप डिप्रेशन फॉर्म हो रहा है तो विंड की स्पीड क्या होगी ये बताई गई है। साइक्लोनिक स्टॉर्म बनता है तो विंड की स्पीड होती है होती है 61 से 88 किलोमीटर पर आवर। अगर सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म आ रहा है तो विंड की स्पीड होती है 88 से 117 किलोमीटर पर आवर। और वेरी वेरी सीवियर जो हमारा साइक्लोन है अगर वो जनरेट होता है तो हमारी विंड की स्पीड होती है 118 टू 220 kilo, one kilometre per hour. And then super cyclones के केस में आप जो है विंड की वेलोसिटी वो 221 किलोमीटर पर आवर होती है। अब आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि रिसेंटली किस सुपर साइक्लोन ने इंडिया को हिट किया था, किस सुपर साइक्लोन ने इंडिया को हिट किया था, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। अब साइक्लोन्स के बारे में हमने पढ़ लिया, हमने एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के बारे में भी पढ़ा था। अब अदर नेम्स क्या होते हैं साइक्लोन्स के? अब हमने देखा था टेम्परेट रीजन में साइक्लोन्स को एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन बोला जाता है और ट्रॉपिकल रीजन्स में साइक्लोन्स को ट्रॉपिकल साइक्लोन्स बोला जाता है या साइक्लोन्स बोला जाता है। अब इंडियन ओशन में साइक्लोन्स को साइक्लोन्स कहा जाता है, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स को साइक्लोन्स कहा जाता है। एटलांटिक एरियाज में, एटलांटिक रीजन में जो साइक्लोन्स होते हैं उन्हें हम हरिकेन्स कहते हैं। एटलांटिक एरिया कौन सा हुआ, ये आप मैप में देखेंगे, कि मैप में अटलांटिक एरिया कौन सा है, वहाँ पे जो भी साइक्लोन्स जनरेट होते हैं उन्हें हम हरिकेन्स कहते हैं। अगर वेस्टर्न पैसिफिक की बात करें या साउथ चाइना सी की बात करें तो वहाँ पे जो भी साइक्लोन्स जनरेट होते हैं उन्हें टाइफून्स बोला जाता है। ऐसे ही वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में जो साइक्लोन्स जनरेट होते हैं उन्हें विली विलीज बोला जाता है। ओके, ये आपने नाम जो है याद करने, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर दूसरे तीसरे साल यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं हम पाथ हमारे ट्रॉपिकल साइक्लोन का। ये साइक्लोन्स जो हैं वो वेस्टवर्ड मूवमेंट में जनरेट होते हैं, मतलब ये स्टार्ट होंगे ईस्ट डायरेक्शन से और जाएँगे वेस्ट डायरेक्शन की तरफ को। हमने एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन में देखा था कि वो वेस्ट से स्टार्ट होते थे और ईस्ट की तरफ को जाते हैं, तो ये फर्स्ट हमारा डिफरेंस हो गया ट्रॉपिकल और एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन के बीच में। जो हमारे ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं वो ईस्ट से स्टार्ट होंगे और वेस्ट डायरेक्शन में जाएँगे, और हम जो हमारे एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं वो वेस्ट से स्टार्ट होकर ईस्ट डायरेक्शन की तरफ जाते हैं। आगे क्या लिखा है, but they turn northwards around 20 degree latitude. But ये जो विंड्स होते हैं या साइक्लोन्स होते हैं ये जैसे ही 20 डिग्री लैटिट्यूड पे पहुँचते हैं तो ये नॉर्थवर्ड मतलब नॉर्थ डायरेक्शन में टर्न करना स्टार्ट कर देते हैं, और they turn further north eastern, ये फर्दर नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जो है वो घूमना स्टार्ट कर देते हैं जब वो 25 डिग्री लैटिट्यूड के अराउंड पहुँचते हैं, and then eastwards around 30 degree latitude, तो फिर 30 डिग्री लैटिट्यूड पे पहुँचते हैं तो ये ईस्टवर्ड मूव करना स्टार्ट कर देते हैं। ये स्टार्ट तो इस तरह से करते हैं, ये स्टार्ट तो इस तरह से करते हैं, इस डायरेक्शन से आते हैं और देन नॉर्थवर्ड्स चलते हैं, देन नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में एंड देन ईस्ट डायरेक्शन में जो है मूव करना स्टार्ट करते हैं। Okay, then they lose energy and subside. फिर ये धीरे धीरे जब लैंड पे पहुँच जाते हैं, मतलब मैंने आपको बताया कि ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है वाटर बॉडीज पे ओरिजिनेट होते हैं, बट जैसे जैसे ये लैंड पे जाते हैं तो इन्हें मॉइस्चर नहीं मिलता, इन्हें ह्यूमिडिटी नहीं मिलती है, तो धीरे धीरे डिसिपेट कर जाते हैं, धीरे धीरे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है वो पैराबोलिक पाथ या एलिप्टिकल पाथ को फॉलो करते हैं। दे फॉलो पैराबोलिक पाथ और elliptical path, their axis being parallel to isobars. इनकी जो एक्सिस होती हैं वो आइसोबार से पैरेलल होती हैं। <clears throat> ये आपने अपने नोट्स में जो है इसको ऐड कर लीजिए, क्योंकि इस पे क्वेश्चन कैसे भी पूछा जा सकता है कि ट्रॉपिकल साइक्लोन्स पैराबोलिक पाथ को फॉलो करता है और इनकी एक्सिस जो होती हैं आपको ऑप्शन में हो सकता है पैरेलल होती हैं आइसोबार के, परपेंडिकुलर होती हैं, डायगोनल होती हैं, जैसे आपको प्रीवियस लेक्चर में क्वेश्चन दिया गया था। देन देखेंगे Coriolis force on earth rotation, easterly और westerly wind influence the path of tropical cyclone. ये तो हमने देख लिया था पहले कि कोरियोलिस फोर्स जो होती है या अर्थ की रोटेशन होती है वो हमारे ट्रॉपिकल साइक्लोन के पाथ को भी इन्फ्लुएंस करती है, उसकी रोटेशन को तो करती है बट उसके पाथ को भी इन्फ्लुएंस करती है। Tropical cyclones die at 30 degree latitude, वो 30 डिग्री लैटिट्यूड पे जाके खत्म हो जाते हैं because of the cool ocean waters, cool ocean water की वजह से, and then increasing wind shear due to westerlies, और विंड की जो स्पीड है वो इंक्रीज करना स्टार्ट कर जाती है, तो उसकी वजह से क्या होता है, धीरे धीरे इनका डेसिपेशन हो जाता है, इनके अंदर डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाती है।
नेक्स्ट हम डिफरेंस देखेंगे Tropical cyclones और टेम्परेट साइक्लोन्स के बीच में। हमने देखा था टेम्परेट साइक्लोन्स जो होते हैं उन्हें एक्स्ट्रा Tropical cyclones भी बोला जाता है। तो यहाँ पे हम जो डिफरेंस देख रहे हैं वो ट्रॉपिकल साइक्लोन और एक्स्ट्रा Tropical cyclones के बीच में देख रहे हैं। तो देखते हैं हमारा जो ओरिजिन है Tropical cyclones का, वो हमने पढ़ा थर्मल ओरिजिन है, थर्मल ओरिजिन है। और टेम्परेट साइक्लोन के केस में जो हमारा ओरिजिन है वो डायनेमिक ओरिजिन है, मतलब कोरियोलिस फोर्स की वजह से, मूवमेंट ऑफ एयर मासेस की वजह से जो है वो हमारे एक्स्ट्रा Tropical cyclones बन रहे हैं। Then latitudinal extent देखते हैं, ये ten to thirty degree north and south of the equator बनते हैं। जो हमारे Tropical cyclones है ये ten to thirty degree north and south of equator बनेंगे। अब देखिए हमने पीछे ग्लोब को एक्सप्लेन किया था ये जीरो डिग्री है, तो जीरो से लेकर टेन के बीच में कोई भी ट्रॉपिकल साइक्लोन जनरेट नहीं होता है। वो क्यों नहीं होता है? क्योंकि मैंने आपको जब विंड्स का स्टार्ट किया था तो मैंने आपको बताया था इक्वेटर पे जो कोरियोलिस फोर्स होती है वो जीरो होती है। इक्वेटर पे कोरियोलिस फोर्स जो होती है जीरो होती है। यहाँ पे काम वेदर होता है, कोई भी विंड एक्टिविटी या कोई भी ऐसा टर्बुलेंस नहीं होता है, उसकी वजह से जो है हमारे Tropical cyclones यहाँ नहीं बनते हैं। Okay, then extra tropical cyclones को देख लेते हैं। They confine to thirty to sixty degree north and south of equator, ये हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था। They are more pronounced in northern hemisphere due to the greater temperature contrast. और ये टेम्परेचर कॉन्ट्रास्ट किसकी वजह से होता था? ये होता था लैंड मासेस की वजह से और एयर मासेस की वजह से। और फ्रंटल सिस्टम देख लेते हैं। अब फ्रंटल सिस्टम, हमने फ्रंट्स की बात की थी, एयर मासेस और फ्रंट्स के बारे में, तो वो ट्रॉपिकल साइक्लोन के केस में एब्सेंट होता है, क्योंकि यहाँ पे जो साइक्लोनिक एक्टिविटी हो रही है वो टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से हो रही है, वो टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से हो रही है। बट जो हमारे एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन है वो हमें पता है किसकी वजह से बनते हैं, वो फ्रंट्स की वजह से ही बनते हैं। तो ये तीसरा डिफरेंस हो गया। और बेसिकली किन फ्रंट्स के डिफरेंस की वजह से बनते हैं, तो वो बनते हैं ऑक्लूडेड फ्रंट्स की वजह से। अब फॉर्मेशन देख लेते हैं। देखिए they form only on the sea, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स है they form only on the sea, वो सिर्फ सी पे बनते हैं with temperature more than 26 to 27 degree Celsius, they dissipate on reaching the land. ये हमने डिस्कस कर लिया, क्योंकि वहां पे उनको एनर्जी नहीं मिलती है, उनको मॉइस्चर नहीं मिलता है, तो धीरे धीरे वो डिसिपेट कर जाते हैं। और एक्स्ट्रा Tropical cyclones को देखें तो they can form both on land as well as seas, वो दोनों लैंड और सीज दोनों पे बन जाते हैं। अब नेक्स्ट साइज की बात करते हैं। Tropical cyclone जो होते हैं वो लिमिटेड एरिया तक जो है चलते हैं। इनकी जो टिपिकल साइज होती है वो 100 टू 500 किलोमीटर होता है डायमीटर में, और इनकी स्ट्रेंथ जो है वो वेरी करती रहती है। वो हमने देखा कैटेगरीज में डिवीजन है। अगर टेम्परेट साइक्लोन की बात करें तो ये लार्जर एरिया को जो है ऑक्यूपाई करते हैं। वो एरिया क्या कहाँ से कहाँ वेरी करता है, 300 टू 2000 किलोमीटर्स के बीच में, और ये भी रीजन टू रीजन वेरी करते रहते हैं। अगर शेप देखें तो अभी हमने देखा था कि इस जो Tropical cyclones हैं उनकी एलिप्टिकल शेप होती है और पैराबोला शेप होती है, और टेम्परेट साइक्लोन के बारे में हम प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके थे कि उनकी शेप जो होती है वो इन्वर्टेड we होती है।
अगर काम रीजन की बात करें तो सेंटर जो होता है ट्रॉपिकल साइक्लोन का, जिसको हम आई बोलते हैं, वहाँ पे विंड काम होती है और कोई रेनफॉल नहीं होती है, तो हमारा ट्रॉपिकल साइक्लोन का जो सेंटर है, जो सेंटर है वो काम रीजन है। अगर टेम्परेट साइक्लोन की बात करें तो there is not a single place where the winds and rains are inactive. तो अगर टेम्परेट साइक्लोन की बात करें तो हर जगह स्टॉर्म और हर जगह विंड्स जो है वो चलती रहती हैं। तो सबसे ज्यादा जो डेंजरस कौन से हुए, सबसे ज्यादा डेंजरस हुए और डिजास्ट्रस हुए टेम्परेट साइक्लोन्स। ड्राइविंग फोर्स की अगर बात करें तो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स में जो एनर्जी जनरेशन होती है वो लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन से होती है। अब लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन क्या होता है, या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन क्या होता है। और जो एनर्जी हमें टेम्परेट साइक्लोन से मिलती है वो मिलती है डेंसिटी ऑफ एयर मासेस से, डेंसिटी ऑफ एयर मासेस से। ये जो इंपॉर्टेंट बोल्ड पॉइंट्स करके लिखे हैं ना, ये आपने अपने नोट्स में ऐड कर लेना, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, हर साल कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा ही साइक्लोन से। अब ये प्रीवियस ईयर लेक्चर के एमसीक्यूज के आंसर्स हैं, इनको आप देख लीजिए और टैली कर लीजिए अपने आंसर्स से। और आज के एमसी, जो एमसीक्यूज आपसे पूछे गए हैं इनके आंसर्स आपने कमेंट सेक्शन में जो है मेंशन कर देने हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोकल विंड्स के बारे में पढ़ेंगे। Next lecture will be about local winds.